Preview.
विवाहिता को दहेज न लाने के कारण आग लगाने का मामला सामने आया है। महिला को गंभीर अवस्था में नागरिक अस्पताल में भर्ती करवाया गया है। विवाहिता का आरोप है कि उसके पति और सास ससुर ने दहेज प्रताडऩा के चलते जलाकर मारने का प्रयास किया। उसने बताया कि तीनों ने मिलकर उस पर ज्वलनशील पदार्थ छिड़का और फिर आग लगा दी। किसी तरह वह बच गई, जिसके बाद उसके मायके वालों सूचना दी गई और उसके भाई उसे उपचार के लिए नागरिक अस्पताल ले आया। फिलहाल महिला का नागरिक अस्पताल में इलाज चल रहा है। मामले की सूचना पुलिस को दे दी गई है। पुलिस मामले की जांच कर रही है।
मेरे सास ससुर और मेरे पति ने मेरे मिट्टी तेल डाल के मेरे पर आग लगा दी।
क्या कारण रहा, क्यों लगा दी?
वो कह रहे हैं कि अपने घर से धन लेके आ। मैंने कोर्ट मैरिज किया, मैं कहाँ से क्या लेके आऊँ?
कितने दिन हो गए आपकी शादी को?
छः साल हो गए।
तो किस चीज़ की डिमांड करते हैं वो, क्या करते हैं?
कोई भी चीज़ हो कि अपने घर से लेके आ, खाने की, पीने की, पहनने की, चाहे किसी भी चीज़ की ज़रूरत हो।
मार पिटाई भी होती है?
हाँ, होती है।
क्या काम करते हैं आपके?
खेती।
तो अब आज क्या घटना हुई थी, पूरा डिटेल।
ये परसों की घटना है। वो आग लगा दी मिट्टिया तेल डाल के। मैं चाय बना रही थी, बोली चाय क्यों बना रही, अपने घर से लेके आ सब कुछ। मैंने कहा भाई बच्चों को तो चाय पिलाऊंगी। तो इस पर सास ने आग वो तेल डाल दिया और ससुर ने जला दिया और पति देखता रहा खड़ा। तीनों की राय है।
अच्छा, तो आप अभी पुलिस को शिकायत करी है जी आपने?
हाँ जी।
क्या नाम है?
पूनम।
मैं अपनी बहन को देखने एक दो बार जाता था, उनकी उसकी लव मैरिज हुई थी। वो मेरे को घर नहीं बढ़ते देते, हमारी वो थी सभी परिवार में होती है, कोई बढ़ने नहीं देता। मैं गोगा मेरे धोखा लगाने गया था, उसको पीछे से जला के राख कर दिया। मेरे को आज सुबह पता लगा, किसी यार दोस्त ने आके बताया ये बात हो गई। मैंने उसको संभाला तो उसके घर वालों ने गर्म हुआ, मेरे को बोला लेके ना जा कहीं पे, हम अपने आप संभाल लेंगे। उसको उठा के ले आया और हॉस्पिटल में लेके आया। ये बात सर, उसको जला दिया बिल्कुल।
किसने जलाया जी?
वो राजकुमार स्नोप महावीर सिंह और उसके सिस्टम उसकी धर्मपत्नी ने,
आ, क्या लगते हैं वो उसके?
सास ससुर और उसके घर वाला है सर।
अच्छा, किस चीज़ से जलाया जी?
ये मटिया तेल जाके जलाया सर।
तो अभी कहाँ एडमिट किया हुआ?
ये फतेहाबाद सरकारी हॉस्पिटल में है सर।
अच्छा, पुलिस को शिकायत कर दीजिए आपने?
पुलिस को शिकायत सर डॉक्टर ने की थी, अब डॉक्टर पुलिस वालों का फोन आया था, दस पंद्रह मिनट पहुंच रहे, अभी तक पहुंचे नहीं।
अच्छा, तो कब से शादी हुई है जी?
उसकी करीब पाँच छः साल हो गए सर।
तो किस चीज़, क्या कारण बताया अभी, क्यों जला दिया लड़की को?
यो दहेज के कारण तंग कर रहे हैं सर, क्यों लड़के ने लव मैरिज की थी, हमारे पास आने की वो बार बार टॉर्चर कर रहे थे। उनको मौका मिला भी इसका कोई आने जाने वाला है नहीं, इसकी कोई मदद करने वाला है नहीं, इसको जला के मार दें। इसी कारण उसने जला दिया, पड़ोसी ने आके उसको बचाया।